Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आपने देखा होगा अक्सर मेकअप के बाद हमारी स्किन काली पड़ जाती है। चाहे हम कितना भी अच्छा मेकअप का इस्तेमाल क्यों ना कर ले, लेकिन मेकअप रिमूव करने के बाद जो हमारा नेचुरल ग्लो है वो एकदम से वापस नहीं आ पाता है। तो आज मैं आप लोगों से एक ऐसा होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ जिसका इस्तेमाल अगर आप मेकअप रिमूव करने के बाद करते हैं तो मेकअप से डैमेज हुए स्किन को ये रिपेयर करेगा, स्किन को चमकदार बनाएगा। इसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच बेसन, चुटकी भर haldi पाउडर, दो चम्मच dahi, एक चम्मच शहद और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी नींबू का रस। मैंने आधा चम्मच के करीब में नींबू का रस ऐड किया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। dahi का इस्तेमाल हमारे चेहरे के लिए नेचुरल क्लींजर का काम करता है। यह हमारे स्किन को डीपली क्लीन करता है। यह हमारे स्किन से डर्ट को और पॉल्यूशन को रिमूव करता है। यह चेहरे से दाग धब्बे को रिमूव करता है, चेहरे को ठंडक पहुंचाता है और मेकअप से डैमेज हुए स्किन को रिपेयर करता है। बेसन स्किन को साफ बनाता है, चेहरे से दाग धब्बे को रिमूव करता है। haldi में एंटीबैक्टीरियल गुण पाया जाता है जो कि चेहरे से दाग धब्बे को रिमूव करता है, कील मुहासे को दूर करता है और रंगत को निखारता है। नींबू का रस और शहद हमारे चेहरे के लिए नेचुरल ब्लीच का काम करता है, चेहरे को साफ करता है, दाग धब्बे को रिमूव करता है। अब इसे अपने चेहरे पर अप्लाई कीजिए और अप्लाई करके हल्के हाथों से मसाज कीजिए ताकि ये हमारे स्किन में अच्छी तरह से पेनिट्रेट हो जाए और इसको लगा के कम से कम पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिए और पंद्रह मिनट के बाद चेहरे को पानी से धो लीजिए। उसके बाद कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए, आपको फ़र्क तुरंत दिखाई देगा। इस face pack का इस्तेमाल आप मेकअप को रिमूव करने के बाद कर सकते हैं। यह मेकअप से डैमेज हुए स्किन को रिपेयर करता है, चेहरे को साफ बनाता है, चमकदार बनाता है। आप इस face pack का इस्तेमाल डेली भी कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल से टैनिंग की समस्या ख़त्म हो जाती है। इसके इस्तेमाल से चेहरे से दाग धब्बे ख़त्म हो जाते हैं। इसके इस्तेमाल से पिंपल्स की समस्या नहीं होती है, एक्ने की समस्या नहीं होती है। यह स्किन को टाइट बनाता है, फाइन लाइंस को, रिंकल्स को ख़त्म करता है। इसका इस्तेमाल आपके स्किन के नेचुरल चमक को बरकरार रखता है। आप इसका इस्तेमाल डेली कर सकते हैं। बाहर से आने के बाद चेहरे को धोने के लिए आप इस face pack का इस्तेमाल एज ए फेस वॉश भी कर सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी का बटन आएगा, उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाए, आप मेरे किसी भी वीडियो को मिस न कर पाएँ। तो बने रहिए मेरे साथ, मुझे अपना सपोर्ट दीजिए। Thank you.